नमस्कार आप देख रहे हैं सिल्क टीवी और मैं हूँ आपके साथ मेशा आईए करते हैं खबरों किश्रवाद भागलपूर के तिलकामाजी थाना शेट अंदरगर सचिदानन नगर में गुरुवार की देश शाम लगी भिशन आग की चपेट में आने से दरजनों जोपड़ी और घर जल कर राख हो गए वहीं इस आगजनी की घटना में हुई तवाही कर जायजा लेने शुकरवार को जिलाधिकारी सुबरत कुमार सेइन सचिदानन नगर पहुची और आग लगने वाली जगह का मुआइना किया इस दोरान डियम ने अगनी पिडित परिवार से बात कर उनके नुकसान और परिशानियों के बारे में जानकारी ली सरकार इवं रशासन के अस्तर से पिडित परिवार को हर संभब साहिता दिये जाने की बात कही वह इस दोरान जिलादिकारी ने सदरेज़्टियो और आपदा प्रवंधर विभाग के अधिकारियों को जल से जल अगनी प्रिडितों को जरूरी मदद पहुचाने का निर्देश दिया साथ ही आपदा प्रवंधर विभाग के द्वारा जारी गार्टलाइन के नुसार प्रिडित परिवारों को तुरंद मुआपसा देनी का अधिश दियम ने आपदा प्रवंधर विभाग के पताधिकारी को दिया इसके अलावत ज्राधिकारी ने तत्काल अगले दो दिनों तक परिटपरिवारों की खाने के लिए विवस्था करने का निर्देश अधिकारीओं को दिया जो काफी तेजी से बढ़ती चली गई और इसकी चपेट में आने से आसपास के कई घर जलकर राखो गए जबकि इस अगनी कांट के पिरित परिवारों को मुआपसा देनी करने देश आपदा प्रवंदर विभाग को दे दिया गया है बता दे कि गुरुवार की शाम सचिदाना नगर में लगी आग इतनी भयावय थी कि उसे देख कर लोगों के होश उड़ गए और इस आग सनी में सिलंडर ब्लास्ट करने की बात कही जा रही है जबकि तेज हवाओं और सिलंडर ब्लास्ट से आग और तीजी से फैल गई हाला कि जीरा और प्लीस प्रिशासन के दिकारियों के साथ अगनी शमन विभाग के कर्मियों की ततपरता से काफी मशक्त के बात आग पर काबू पाया जा सका लिए यह भी अभी शुरू हो जाएगा तो इस संबंद में यहां आपदा ब्रबंधन जो प्राविकारी है डिसी हैं वो भी उपस्तित है इस गिल साहब अंचल अभीकारी है यह ववस्था हम लोग सुलिश्चित कराएंगे चेक भी आजी हम लोग बटवा देंगे लेकिन यह है कि मेजर कोई जानमाल का नुक्सान नहीं हुआ है जानवर गूश्चित है और यह सामने जमीन है यह सरकारी जमीन है जिसका लोग यहीं के लोग मवेसियों को रखने में करते थे तो उसी में में आग लगा है और जब आग फैला है तो तीन चार घर जो है वो प्रभा इसलाम का मुबारक पाक महीना रमजान का अंतिम रोजा शुकरवार को पूरा हो गया जबकि इसके साथ ही भागलपूर समेट देश भर के मस्जीदों और खान काहूं में शुकरवार को अलवीदा की नमास अदा की गई रमजान का महीना वरकतू का होता है और इसमें हर जुमा के साथ अलवीदा की नमास का विशेस महत्व होता है इस दीन इसलाम को मानने वाले ईद की तरही अलवीदा की नमास अदा करते हैं वही रव्जान की आकरी जुमापर भावलपूर और आसपास के सभी मस्जिदों में कापी संख्या में रोज़ेदारों और मुसलिम समाज की लोगों ने नमास अदा कर मुलके की तरक्शी और खुशहाली की दुआ वागी शहर की तातारपूर मर्शीद के पास हजारों की संख्या में नमासियों ने सड़कों पर नमास अदा की जबकि मौलाना चक, शह मारकेट, भिकनपूर, हुसेनाबाद, खंजरपूर समय जीले की तमाम मस्जिदों और खानकाओं में पूरे उत्सा के साथ अलविदा की नमास अदा की गई वहीं पुलिस प्रशासन के दौारा जूमे की अलविदा नमास को लेकर जगह जगह सुरक्षा के पूपका इंतिजाम किये गए थी जबकि शनिवार को मनाई जाने वाली ईद को लेकर मुस्लिम समाज के लोगों में काफी उत्साथ दिखाए दिया बता दे कि मुस्लिम समुदाई के लिए रमजान का महीना सबसे पवित्र और महत्वपूर ने माना जाता है और रोजा की दौरान सभी रोजेदार अल्ला की वादत कर अपने गुनाहों की माफी और अमन्चैन के साथ खुशाली की दुआ करते हैं जबकि रमजान पूरा होने पर चांद देखने के बाद इद मनाई जाती है नवगच्य ट्रक ओनर एसोशेशन की ओर से अस्थानी होटल में प्रेस कॉन्फरेंस क्या गया जिसमें एसोशेशन के पदादिकारियों ने भागरपूर जिला पुलीस द्वारा ऑनलाइन घुसकोरी करने का गंभीर आरोप लगाया ट्रक ओनर एसोशेशन के प्रमंडली अध्यक्ष दीप नारायन सिंग दीपक ने कहा कि एक तरफ ट्रक चालक पुलीस से परिशान है तो दूसरी तरफ फाइनिंस कंपनी के नाम पर गुंडे भी ट्रक चालकों को परिशान करते हैं दीप नारायन सिंग ने अवयाद बालू खनन में शामी लोगों पर कारेवाई होनी की मांग करते हुए कहा कि भागलपूर जीला के सजोर थाना शेत्र में खुले आम अवयाद बालू का खनन क्या जाता है जबकि अमडंडा थाना शेत्र में भी अवयाद बालू लोटिंग का कारोवार चल रहा है इसका एसोशेशन खुले तोर पर विरोत करती है साथ ही कहा कि पहले पुलीस पलो द्वारा ट्रक को रोका जाता है फिर कुछ ना कुछ कमी निकाल कर माइनिंग विभाग और परिवहर विभाग को बुला लेनी की धमकी दे जाती है ट्रक मालिकों ने कहा कि परिवहन विभाग का जुर्माना सतर हजार रुप्ये से कम होता है जबकि माइनिंग विभाग का जुर्माना लाखों में होता है लेकिन पुलीस द्वारा ऐसी स्थिती में ट्रक चालोकों को भायवित किया जाता है साथ ही कहा कि पुलीस द्वारा 40-50,000 रुप्य का दोहन ऑनलाइन पेमिन्ट करवाग कर किया जाता है जबकि ऑनलाइन पेमिन्ट पुलीस कर्मियों द्वारा किसी दूसरे के खाते में भेजने को कहा जाता है और जब पेमिन्ट कनफर्म हो जाता है तो ट्रॉक को पास किया ज इधर ट्रॉक चालकों ने कहा कि गंगा पार भागलपूर के नौध आना श्रीत्र में अक्सर ट्रॉक चालक और मालिक का सोशन और दोहन किया जाता है। साथ ही कहा कि वे सभी भागलपूर के प्रशासनिक पदादिकारियों से विक्रमशिला सेतु पर ओवर्टेक के नाम पर अंडरलोट और खाली ट्रकों से भी अव्याद बसूली पर रोक लगाने के साथ अन्य छोटे वाहनों पर बेवजह जुर्माना लगाने को बंद करनी की मांग करते हैं अध्यक्ष तीप नाराइन सिंग दीपक ने कहा कि वे लोग जल्द ही अपने मुद्दों को लेकर भागलपूर के सभी वर्य पुलीस पर दादिकारियों से मिलेंगे और समस्या का निदान नहीं होने पर आने वाले दिनों में भागलपूर और नवगच्छ से है कि रात वर हम लोग वीडियो बनवाते हैं गारी मालिक ही वीडियो बनाते हैं ट्रक बाले भी बनाते हैं हम लोग ट्रक में कैमरा भी कुछ जगा सेट किये उसका भी बाइरल मोबाइल में हम लोग का वो सेट अप है जो मैं रखा हूं कैसे पैसा लिया जाता है अंडर तरह के घठना है कि हम लोग उसमें लिखे हैं आपके प्रेस कॉन्परेंस में दिये भी हैं जो आरोप हम लगाने जा रहे हैं भागलपूरजिलाटर हुनर अगर गलत आरोप है तो आप भागलपूरजिला का जो अध्यच बोल रहा है उस पर पुलीस अपना केस कर दे हम अग पास उतना साक्ष है उस साक्ष में जितने भी वर्दी वाले ये काम कर रहे हैं उनको वकसने का इस्तिती नहीं हम लोग हाई कोड में भी पुलिस के खिलाब केस किये हुए है एक तरफ जहां स्मार्ट सीटी के तहट शहर का सौंद्रिय करन का काम चल रहा है वहीं वार्ट नमबर 20 के पाश्रत ने खलीफाबाग चौक पर महापुरूश की प्रतिमा स्थापना पर रोक लगाने के लिए नगर आयुक्त को एक आविदन दिया है जिसमें साफ तौर पर इस अस्थान को भीड़ भाड़ वाला बताते हुए से अतिकर्वन मुक्त करने की मांग की गई है नगर आयुक्त को दिये गए आविदन में खलीफाबाग चौक पर प्रतिमा स्थापना समीती की लोग काफी आक्रोशित है जबकि इसको लेकर प्रतिमा स्थापना समीती की कई पदाधिकारियों ने शुकरवार को जिलाधिकारी सुबद कुमार सेन से मुलाकात कर ग्यापन सौपार इसमें प्रतिमा स्थलो के सौंध्रिय करन कारे में उत्पन ने तकनी की वाधा दूर करनी की मांग की गई बतादें कि 24 जन्वरी 2022 को शहर के तीन जगों पर प्रत प्रतिमा स्थापित कर चराहों का सौंध्रिय करन की बात सुनश्चित होई थी जिसमें वराइटी चौक पर महराजा अग्रेशन की प्रतिमा खलिवाबाग चौक पर दानवीर भामाश्रह की प्रतिमा और नगर नीगम कारियाले परिसर में डॉक्टर भीम रॉम वेटकर क प्रतिमा स्थापित करने का निर्नाई लिया गया था, इसके पात तीनों जगों पर भूमी पूजन भी कराया गया था, वही डियम को ग्यापन देने वाले प्रतिनीधी मंडल में संतोशा, डॉक्टर नीरब निरंजन शाह और बिर्जु शाह समीत प्रतिमा स्थापना समी बॉर्णिक मिडिया के माध्यम से सारी बाते प्रकासित और प्रसारित होती रही है और हम लोगों ने समयह समय पर रिखित яв quieren измен को और ब्रशासन savings sa उसको हटाने का भी नगरायक ने आदेश दिया है जब वहाँ अतिकर्मन था या अस्थल चिनित नहीं था तो किस प्रकार से आपने आदेश निर्गत किया है और किस प्रकार से बारबार हम लोग आपसे मिल रहे थे आपने अस्वासन दिया और काम करने का जो आपने रास्ता बताया हम लोगों ने काम किया है कहीं नगर आयत को भी जो भ्रांती हुए उसको दूर करने का हम लोग काम कर रहे हैं भागलपूर के सुल्तानगज प्रखन अंतरगत करहरिया पंचयाद के दिग्गी वाट संख्या 13 में पानी के लिए हाहाकार मचा हुआ है इसको लेकर शु जल नल योजना पाट संख्या 13 में फेल नजर आ रही है जबकि 16 लाग की लागत से यहां जल मिनार बनाया गया है जो शोभा की वस्तु सावित हो रही है ग्रामीनों ने कहा कि इस जल मिनार से करीब 200 घरों में पानी का कनेक्शन दिया गया है लेकिन इसके बावजूद जल मिनार से पानी घरों तक नहीं पहुँच पा रहा है जिसे ग्रामीनों को भिशन जल संकट का सामना करना पढ़ रहा है साथी प्रदशन कर रहे हैं लोगों ने बताया कि PhD के द्वारा वार 13 में 6 चापकल दिये गए हैं लेकिन एक भी चापकल नहीं चलता है और गर्मी के कि सूध नेने नहीं पहुँचे हाल यह है कि यहां के पुरुष और महिलाओं को पीने के लिए पानी काफी दूर से लाना पड़ता है इधर विभाग के जई दीपक कुमार में बताया कि पाइपलाइन कम होने के कारण सभी घरों तक पानी नहीं पहुँच रहा है लेकिन जल्दी पाइपलाइन बिछा कर ग्रामीनों की समस्या का निदान करने का अर्देश दे दिया गया है और अगले दो दीन के अंदर सभी घरों तक पानी पहुचना शुरू हो जाएगा इसके लिए शीकायत कहीं किया है अरे हमरे भाइप पानी पराता तक नहीं का नहीं का नहीं किया नाम है अब वक्तों चला एक छोटी से ब्रेक का फॉरल नोटेंगे देखते रही है सिल्क टीवी नाम मुकेश कुमार एज 38 साल पहला बेर जब सुगर का पता चला तो फास्टिंग दूसे तेरह और पीपी 330 था और हम डाक्टर साहिब के पास आये केडा है और दवा यूज किये फरवरी में हमारा हमारी पता चली थी और दवाबंध है और आज हमारा जो है सुगर लेवल 125.3 है आज हमारा हमारी इलाज बहुत सफलता पूर्बग बहुत विश्वास के साथ हुई है और हम जो है बहुत संतुष्ट हैं इस इलाज से क्या है आज है आज हमारा हमारि इलाज से खाया आज I विवाह कलेक्शन आपका अपना कलेक्शन हमारे यहां आपके लिए बेहतरीन कपड़ों का इंतिजाम है एक बार जरूर तश्रीफ लाएं और खिदमत का मौका इनायत फरमाएं रीद की इन खुशियों में विवाह कलेक्शन को अपनी पसंद बनाएं हमारे यहां आपके लिए है सलवार सू, लेंगा, चुनरी, गाउन, डिजाइनर ड्रेस, शेरवानी, कोट पैंट, किट्स लेंगा और भी बहुत कुछ मौझूद है एक बार जरूर तश्रीफ लाएं ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत है, बढ़ते उतली खवर क्योग भागर पूर के शाकूंध हाना शेट आंतरगर्त मध्य विद्याले नियामतपूर की रसोईया के पतपर कारिरथ सवीता देवी ने विद्याले के प्रधानचारे पर गमपीर आरोप लगाया है दरसल सवीता देवी का कहना है कि बीते 18 अप्रेल को जब उसने विद्याले की प्रधानाचारे से बीतन भुकतान करनी की बात कही तो प्रिंसिपल ने उसके साथ जबरन दुशकर में करनी का प्रयास किया इसके बात वह किसी तरह से प्रिंसिपल से अपनी को छुड़ा कर भा अधिक्षक आनंद कुमार के पास पहुंची साथी रसोया सवीता देवी ने वर्य पुलीस अधिक्षक से आरोपी प्रिंसिपल के खिलाफ कड़ी कारेवाई करने की मांगी वहीं पिडिता के पती का कहना है कि उसकी पतनी दो साल से स्कूल में रसोया के पत पर कारिरत है ल मैं से आपकाना जर्चाश पैसा मंग रहे थे हो इसी बजातों अधिसंे जो कि ने दिया कितने दिलों का है दूसाल से परसा दिया ही नहीं उसके बाद क्या लिए उसके गगर हमसे बास अधिकर हमसे बॉल रहा था कि कहीं नहीं जाना उख जो कहेंगे वह संना पड़ेगा तुमको मार देंगे तुमको मेरा बात मॉनमा पड़ेगे, सवीता देगे जाओगे तुक जॉन मार देंगे एक दम साफ है वही जो डियम के पास दिये थे कहा गाजी करवाई के करण से दिये थे कि दो साल से खनो बना रहा था और जो है वो नहीं नहीं मिला है डीम से घय और, तुम्रा बाप है डीमु की तुम्रा बाप है, कहीं जाओगे तुम्रा कोई भी नहें लेगा। भागलपूर के नवगच्य प्रखंड के उप्रमु गौतम कुमार ने इलाके के विभने विद्यालियों का निरिक्षन किया इसमे निरिक्षन की दौरान कई विद्यालियों में अनिमित्ता पाई गई जबकि उप्रमुक ने मौके पर मौझूद कर्मियों से जब इसके जानकारी ली तो कोई जवाब नहीं मिला। वह इसके बाद उप्रमुक प्रात्मिक कन्या विद्याले पकड़ा पहुँचे जहां नेरिक्षिन की दौरान विद्याले में 70 बच्चे उपस्थित थे। जब मद्धि विद्याले महदतपूर समेत कई स्कूलों कर निरिक्षन किया। जिसमें कई जगों पर अनिमिता की शिकायत मिली वही उप्रमुक गौतम कुमार ने बताया कि निरिक्षन की दौरान सभी विद्यालियों में 10 वजे तक हासरी नहीं बनाई गय थी। और विद्याल है कि अगर भोजन खराब हो रहा है तो हेट मास्टर को खुच इससे देखना है जबकि वह अगर लेके शिकायत देंगी तो इसके जाज की जाएगी आज हम जो है मार्धमी कुव्य त्याले ऊड़िदी स्कोल जितनों भी है हर जद निरिक्षन किया जिसमें ची मेदरपूर्ण सब्सक्राइब और सब्सक्राइब तो बहुत से स्कुलों में बच्चे और जो है टीचर के विडियो है उसमें तहा जिया है कि आज जो है डाल खटा था सब्जी खटा था अच्छावल की विट्वाइल्टी नहीं है बहुत से बच्चे ने ठाना बरबार जिक किया जिसता हर परमान है जग्दिसपूर प्रखन कार्याले में दिव्यांग जनों को निशुल के सहायता उपकरन मुहिया कराने के लिए परिक्षन शिवर का योजन किया गया जिसमें ट्राइसाइकल वीलचेयर वाकिंग स्टेक स्मार्ट केन स्मार्टफोन हीरिंग एंड कृतिम अंग और प्रखन में प्रचार रत की विवस्ता की गई है साथ इसके लिए विभाग की ओर से एक हेल्प लाइन नंबर 628710307 चारी किया गया है वहीं जग्दिसपूर में लगाए गया शिवर में सभी 86 दिव्यांग जनों के जांच के बाद उपरन वित्रन का पच्चा दिया गया देखें ये सांसद मोदे के स्वजन से जो ये सीवीर लगाया जा रहा है वागलपूर के सभी 16 बढखनों में लगा जा रहा है तो अलग-अलग दिन पे अलग-अलग जग़ पे यह हो रहा है तो यहां पे इतने भी दिव्यांग है जो भी यहां आई में और वो इस तरह से का लेजे का जाता है वालिए कि निवी को चलने में दिखत हो रही है तो उस तरह के विकलांग को चिन्नित किया जाता है और उनको जो है उधकरन देने के लिए लुक यह कर रहा है तो छाल इस बुलेटिंग में इतना ही तब तक को यह नमस्कार झाल झाल